तो ये है वाइट कलर की शाखा। ये बहुत ज़्यादा गंदे हो चुके हैं। एक्चुअली ये जो डिज़ाइन होता है इसके अंदर बिल्कुल डर्ट जमा हो चुका है। तो मैं इसको एवरी मंथ जो है क्लीन करती हूँ। तो बस आज मैं इसको अच्छे से क्लीन करूँगी। और यहाँ पर मैंने एक बाउल ले लिया है, उसमें पानी ले लिया है और ये है रिन आला। तो इसका जो हाफ ढक्कन है वो मैं डाल दूँगी। और पानी इतना लेना है आपको जिससे जो ये शाखा है ये अच्छे से डिप हो जाए। और इसको मैं थर्टी मिनट्स के लिए रख दूँगी और थर्टी मिनट्स बाद फिर मैं इसको क्लीन करूँगी। यहाँ एक ब्रश है, ये क्लीन ब्रश है। इसको मैं अच्छे से थोड़ा बहुत क्लीन करूँगी, जो भी अगर डर्ट वगैरह अगर रह जाए, थोड़ी सी भी गंदगी रह जाए। बट यहाँ सच बताऊँ तो कोई भी गंदगी नहीं है। और मैं सच बताऊँ तो मुझे ज़्यादा एफ़र्ट्स लगाने की ज़रूरत ही नहीं पड़ी, ये ऐसे ही बहुत अच्छे से क्लीन हो चुका है और ऐसा लग रहा है बिल्कुल न्यू शाखा है। मैं सीरियसली बहुत ज़्यादा खुश हो जाती हूँ जब इस टाइप से देखती हूँ, क्योंकि इतना गंदा हो जाता है ना, अच्छा नहीं लगता है। आप ऐसे शंख को भी क्लीन कर सकते हैं, वो भी बहुत अच्छे से एकदम चमक जाएगा। चाहे तो नींबू वगैरह भी यूज़ कर सकते हैं, बट उसमें थोड़ा मेहनत ज़्यादा लगता है।
Hi guys, welcome back to my channel. मेरे साथ एक और ब्लॉग में आप सभी का स्वागत है। कैसे हैं आप सब? और अगर ग्रीन कलर की चूड़ियाँ ना पहने तो फिर सावन अधूरा रह जाएगा ना, तो इसलिए ये मैंने ग्रीन कलर की कुछ बैंगल्स निकाले हैं और ये है कुछ रेड कलर की। पहले मैं सोच रही हूँ कि मैं इनको मिक्स करके पहनूँ, फिर वैसे मैं ये जो कांच के बैंगल्स होते हैं ये इतना पहनती नहीं हूँ, तो इसलिए बस मैं ये है आ, मेरे पास कुछ लिए थे मैंने, I think बारह है इसमें, तो बस इन्हीं को मैं अभी पहनूंगी।
I gonna play, but maybe you should do whatever you need to erase me. It's all just a game you think I'm gonna play, but baby you should do whatever you need to erase me, baby, baby, baby. You need to erase me, baby.
मैंने ये कुछ बैंगल्स वगैरह पहन लिया है और सावन है, ग्रीन कलर की चूड़ियाँ ना पहनो तो ऐसा हो ही नहीं सकता। आ, मैं इसको, मैं सच बताऊँ तो आपको, मैं ये एवरी ईयर पहनती हूँ, जब जब सावन आता है तब। अच्छा लगता है, सीरियसली बहुत अच्छा लगता है। वैसे तो मैं बैंगल्स पहनती नहीं हूँ, लेकिन फिर भी आज मैं आपको दिखाऊंगी क्विक इजी सी रेसिपी है, बिल्कुल इवनिंग स्नैक में बहुत इजी है, तो मैं आपको बनाना दिखाऊंगी। चलिए मेरे साथ स्टार्ट करते हैं।
तो जो है गैस पे मैंने पैन रख दिया है और अब मैंने स्वीट कॉर्न जो है उसको एक दो मिनट के लिए बॉईल किया है, ज़्यादा बॉईल नहीं किया है। और इसमें मैंने सॉल्ट डाल दिया था जिससे ये फीका ना लगे बाद में। और यहाँ पे मैं अमूल का चीज़ लूँगी, तो यहाँ पे मैंने थोड़ा सा बटर डाल दिया है और अब इसमें मैं डाल दूँगी कॉर्न।
कॉर्न है उसको जस्ट दो तीन मिनट के लिए सौते करूँगी और फिर उसमें मैं डाल दूँगी ब्लैक पेपर। और अब डाल दूँगी मैं इसमें सॉल्ट टू टेस्ट, क्योंकि मैं पहले ही ऑलरेडी इसमें नमक डाल चुकी थी इसलिए। और अब इसमें थोड़ा सा डाल दूँगी चिली फ्लेक्स, थोड़ा सा जस्ट स्पाइसी होने के लिए। फिर जो है आ, मैं इसमें डाल दूँगी थोड़ा सा ऑरिगेनो, इससे इसका टेस्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है। और जो है अब इसमें मैं डाल दूँगी चीज़, उसको ग्रेट करके। आप चाहे तो मोज़रेला चीज़ यूज़ करें, वो ज़्यादा चीज़ी होता है, बट मैं इसमें ज़्यादा चीज़ यूज़ नहीं करूँगी because मैं डाइट फॉलो कर रही हूँ इसलिए। तो मैं इसको यही वाला अमूल का चीज़ डाल दूँगी और इसको तब तक ढके जब तक कि आपकी चीज़ मेल्ट ना हो। I think hardly पाँच से दस सेकेंड लगते हैं। तो मेरा जो cheesy corn chat है बिल्कुल रेडी हो चुका है सर्व करने के लिए और ये टेस्टी लगता है और हेल्दी भी है। इवनिंग स्नैक के लिए इससे बेटर कुछ नहीं हो सकता है। और मैंने अपने हस्बैंड के लिए बनाया था पास्ता, तो बस वही सर्व करूँगी। इवनिंग स्नैक एंजॉय करते हैं, मिलते हैं आपसे बाद में। के बज रहे हैं आठ, तो यहाँ पर सोहम खेल रहा है मेरे साथ। और इसको जो है मैंने न्यू वाली जो टी शर्ट थी वही पहनाई थी ग्रीन कलर की, क्योंकि सावन चल रहा है, Haryali teej भी आ रही है, तो ग्रीन ग्रीन सब, मम्मा भी ग्रीन है और सोहम है मेरा बेटा वो भी बिल्कुल ग्रीन ग्रीन हो चुका है। एक्चुअली जो टी शर्ट है थोड़ी लॉन्ग भी है और थोड़ी लूज़ भी है, बट इसको कंफर्ट है, यही सबसे अच्छी बात है।
आज का ब्लॉग बस यहीं तक। So I hope you like my video. अगर आपको मेरा वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगे तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में विद कुछ न्यू चीज़ों के साथ। तो आज के लिए बस इतना ही, बाय।